Hi everyone, welcome to Avnisha kitchen. तो आज मैं बनाने वाली हूँ नींबू की खट्टी मीठी अचार। तो सबसे पहले मैं हम लोग लेंगे नींबू। देखिए ये फ्रेश नींबू है, ये वज़न में ये 700 ग्राम नींबू है। तो इसे कट कर लेंगे। देखिए यहाँ पर मैं चार टुकड़ों में इसे कट कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे दो टुकड़ों में भी कट कर सकते हो। इसी तरह सारे नींबू हम लोग कट कर लेंगे इस तरह से। अब इसमें डाल देंगे नींबू। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ नमक। नमक मैं यहाँ पर तीन चम्मच के करीब नमक डाल रही हूँ। एक चम्मच हल्दी पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे चार से पाँच दिन के लिए रख देंगे। देखिए यहाँ पर मैं मसाला ली हूँ। यहाँ पर मैं ली हूँ सौंफ, सूखी मिर्च, मेथी और जीरा। इन सारे मसालों को मैं रोस्ट कर ली हूँ और इसका एक पाउडर बनाएँगे। देखिए कढ़ाई गर्म हो चुकी है। अभी इसमें डाल देंगे चीनी। मैं यहाँ पर चीनी 500 ग्राम चीनी ली हूँ। आपको ज़्यादा मीठी बनाना हो तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हो। अब इसमें डाल देंगे नींबू। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चीनी की जगह आप इसमें गुड़ भी डाल सकते हो। जब तक ये मेल्ट ना हो जाए तब तक हम लोग इसे चलाएंगे। देखिए ये मेल्ट हो चुकी है। अब इसमें डाल देंगे काश्मीरी मिर्च। मैं यहाँ पर काश्मीरी मिर्च डाल रही हूँ कलर लाने के लिए, क्योंकि तीखी मिर्च हम लोग तो ऐसे ही सूखी मिर्च डाले हैं, इसलिए इसमें नहीं डाल रहे हैं। अब इसे अच्छे से चला लेंगे। देखिए ये अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। जब तक ये चीनी का पानी कम ना हो जाए तब तक इसे हम लोग चलाएंगे। देखिए इसमें से कम हो चुकी है तो गैस ऑफ कर देते हैं। अब इसमें डाल देंगे हम लोग मसाला। मैं यहाँ पर एक बड़े चम्मच मसाला डाल रही हूँ, क्योंकि मीठे अचार में थोड़ा कम ही मसाला अच्छा लगता है। अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हो। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बनकर रेडी है हम लोग की नींबू की खट्टी मीठी अचार। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।